Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। क्या बेसुरा के गाने से धरती डोलने लगी थी या फिर भूकंप आया था? ये जानने के लिए सुनिए दिलचस्प जानकारियों से भरी गुदगुदाने वाली ये चुलबुली कहानी धमाल का भूचाल। Original story Apu's Giant Earthquake by Pratham Books. कहानी लिखी है Sudeshna Shome Ghosh, चित्रांकन Aindri C, हिंदी में अनुवाद Rishi Mathur, कहानी का वाचन Asawari Doshi. ये कहानी है एक असुर की, बेसुरा जिसका था नाम, और गाना गुनगुनाना था उसका मन चाहा काम। ये कहते हुए शुरू की अप्पू ने अपनी दास्तान। दीदा यानी नानी, पिया और भोलू बैठ गए सुनने खोल कर कान। बेसुरा को गाने में बड़ा मजा आता था, लेकिन उसके साथी असुरों को उसका गाना जरा भी नहीं सुहाता था, अप्पू ने बताया। इसलिए बेसुरा को उन्होंने भेज दिया दूर पहाड़ की चोटी पर, ताकि बेसुरा के बेसुरे आलाप और तान से ना होना पड़े उन्हें परेशान। अप्पू दीदा के बड़े से पलंग पर चढ़ गया, जैसे जा पहुंचा हो ऊंचे पहाड़ के ऊपर। फिर बनाकर अपनी आवाज असुर जैसी डरावनी भारी, अप्पू ने तान छेड़कर की बेसुरा की तरह गाने की तैयारी। <clears throat> सा। इसके साथ अप्पू ने बताया कि बेसुरा ने कैसे गाया। रे। पर उसने आवाज में ज्यादा जोर लगाया। बेसुरे के सुरों को सुनकर सूरज ने मुंह बितकाया। असर हुआ ये कि उसकी किरणों ने जोश गवाया। गा ग के आने पर तो उसने सिर पर आसमान उठाया। बेसुरा ही सही पर लय ताल में बेसुरा को ऐसा मजा आया कि वो खुद को कथक करने से रोक ना पाया। धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा कर ताल मिलाई, पैरों से देते हुए थाप उसने गोल गोल चक्कर लगाया। नाचते हुए उसे इतना मजा आ रहा था कि वो साथ साथ गाता जा रहा था। म प बेसुरा के धमाल का ऐसा हुआ असर कि शांति से सोए हुए पहाड़ की नींद टूट गई और जाग उठा घबराकर। कांपने लगा, लग रहा था उसे बेसुरे असुर के गाने से डर। घड़घड़ाकर गिरने लगी चट्टाने धड़ाधड़, गिरी चट्टाने तो डोल गई धरती सहम कर। धड़ाम धूड़। क्या तुम लोगों को पता है कि चट्टाने गिरने पर क्या हुआ? अप्पू ने अपनी श्रोता मंडली से पूछा। दीदा ने तो ना में गर्दन हिलाई और नटखट सी मुस्कान उसके होठों पर छाई। मैं तुम्हें बताता हूं कि क्या हुआ, अप्पू ने कहा। धरती हिलने लगी, पहाड़ कांप उठे, सब कुछ अपनी जगह से खिसकने लगा। यहां तक कि विशालकाय बेसुरा भी सीधा नहीं रह सका खड़ा, इधर उधर झूलने लगा। धरती डोलने लगी, ऐसे ऐसे, जमीन पर बैठे बैठे झूमते हुए अप्पू ने बताया और फिर थोड़ा और झूम कर दिखाया। तभी सचमुच धरती डोलने लगी। पलंग ऐसे हिलने लगा जैसे बेसुरा की कहानी में पहाड़ हिल रहे थे। अप्पू, अपना राग आलापना बंद करो, पिया चीखी, तुमने पहाड़ को डरा दिया। सारा कमरा हिल रहा है, अप्पू ने कहा। अरे मैंने थोड़े ही कुछ किया। दीदा, अप्पू और पिया की बोलती बंद हो गई, यहां तक कि भोलू भी भौंकना भूल गया। तभी एक और झटका लगा, पहले से ज्यादा तेज। देखो फर्श हिल रहा है, अप्पू ने चीखते हुए कहा। ये सब बेसुरा की माया है, पिया चिल्लाई। नहीं रे, दीदा ने शांत रहते हुए कहा। भूकंप आया है, बाहर भागने का समय भी नहीं है हमारे पास, झटपट पलंग के नीचे घुस जाओ, दीदा ने सुझाया। सारे के सारे दीदा के ऊंचे से पलंग के नीचे दुबक गए और सबने कसकर पकड़ लिया पलंग का एक एक पाया। फिर भी डोलती रही धरती की काया। धड़ा धड़ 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 धड़। गुड़ियाएं अलमारी में न रह सकी खड़ी, लड़खड़ाते हुए नीचे आन पड़ी। छप छपाक। जग में भरा पानी अपने आप छपाके के साथ बाहर निकल आया। ओ! जमीन हिलती देख अप्पू चिल्लाया। आऊ! भोलू ने पुकार लगाई। लग रहा था वो डरा डरा। अप्पू को ऐसा लग रहा था जैसे उसके पेट के अंदर ही कूद फांद कर रहा हो ये बेसुरा। कुछ देर बाद जमीन का हिलना थम गया। दीदा ने सोचा कि जरा दो मिनट ठहर कर देख ले कि कहीं जमीन फिर से ना डोल उठे, लेकिन अब तक सब कुछ पहले जैसा जमा जमा ठहरा ठहरा लगने लगा था। जमीन का हिलना डुलना बंद हो चुका था। सारे पलंग के नीचे से बाहर निकल आए।
अब हम बाहर चल सकते हैं, दीदा ने कहा। क्या अब हमें जल्दी से बाहर जाने की जरूरत नहीं है? अप्पू ने पूछा। तभी जब तुम्हें पता हो कि बाहर जाने का रास्ता बहुत पास हो, दीदा ने बताया। अगर तुम ऊपर के तल पर हो या किसी मजबूत इमारत में हो तो किसी मेज या मजबूत पलंग के नीचे छुप जाओ और उसके पाए पकड़ लो ताकि वो तुमसे जाए ना दूर। कुछ ना मिले तो कमरे के किसी कोने में दुबक जाओ और खिड़कियों दरवाजों से रहो दूर, क्योंकि बल्ब और पंखे जैसी चीजें गिर कर तुम्हारे ऊपर हो सकती है चकनाचूर। अप्पू, दीदा, पिया और भोलू अपने घर से निकले बाहर। मुंडेर से कुछ गमले गिरकर हुए थे चकनाचूर और बेकार, और घर की बाहरी दीवार चटकने से पड़ गई थी दरार। लोग सड़क पर जमा थे और आपस में कर रहे थे एक ही बात कि कब तक रहे घर से बाहर, कैसे बीतेगी रात। अप्पू ने एक गिरा हुआ पौधा उठाया, उसने बिखरी मिट्टी के ढेर पर हाथ रखा और धरती को दिलासा देते हुए वादा किया, अब कभी तुम्हारे लिए इतना डरावना दिन नहीं आएगा, क्योंकि अब कभी बेसुरा इतने बेढब सुर में नहीं गाएगा। बच्चों, क्या वास्तव में बेसुरा के गाने के कारण धरती डोली थी? नहीं, भूकंप तो तब से आते रहे जब से पृथ्वी है। जब पृथ्वी ग्रह नया नया बना ही था तब भी धरती हिला करती थी। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत यानी जो मिट्टी और पत्थर चट्टाने हैं, जिस पर पेड़ पौधे और जीव जंतु बसे हैं, उसे क्रस्ट कहते हैं। इसके काफी नीचे दूसरी परत है जिसे मेंटल कहते हैं। इसके नीचे अंदरूनी और बाहरी कोर भी होते हैं। क्रस्ट और मेंटल का ऊपरी भाग कई टुकड़ों में बटे हुए हैं जिन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं। ये प्लेट्स धरती की सतह के नीचे बहुत गहराई में होते हैं और मेंटल की सतह पर बहुत धीरे धीरे खिसकते हुए एक दूसरे से रगड़ खाती है। जिस जगह दो प्लेट्स आपस में रगड़ खाती है, वैज्ञानिक उसे फोकस कहते हैं, जबकि उसके ठीक ऊपर जमीन की सतह को केंद्र बिंदु या एपिसेंटर कहते हैं। तो कैसी लगी ये बेसुरा की भूकंप से भरी कहानी? तो और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website W W W dot books that speak dot com. मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।